देखे चीन बेहद परेशान है और अब अमारिका की टेंशन दो गुना यहाँ पर ज्यादा हो गई है क्योंकि एरान ने अपनी पूरी ड्रोन फोर्स युद के लिए तैयार कर दी इरान अगले 24 घंटे में एक ऐसा खतरनाक जोरदार हमला कर सकता है जिसका सबसे बड़ा टारगेट इसरेल है लेकिन इस बीच इरान ने एक वीडियो भी जारी किया और इस वीडियो को जारी करके बाइडन को बहुत बड़ा सदमा दे दिया अगले 24 घंटे में एक वीडियो जारी कर सकता है वीडियो ये ड्रोन से धमाकूं का वीडियो ये तस्फीरें इरान को बहुत जोश दिलाती हैं और ये ही वज़ा है कि उसने अमेरिका को एक वीडियो दिखा कर ऐसा शौक दिया है जिसकी चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है ये है अमेरिका का सबसे खतरनाक डिस्ट्रॉयर जो पर्शियन गल्फ से गुजर रहा है यानि फारस की खाड़ी इसे इरान अपना इलाखा मानता है लेकिन खबर ये नहीं चौकाने वाली बात ये है कि अमेरिका के इस डिस्ट्रॉयर का वीडियो जो रिकॉर्ड कर रहा है वो इरान का एक अटैक ड्रॉन है इस वीडियो में एरान के ड्रोन ने अमेरिका के इस जहाज को टागट पर लिया हुआ है और यही बात बाइडन को डराने लगी है इरान इस वक्त बहुत ज्यादा अक्रमक हो चुका है वो अमेरिका को बहुत गड़ा सबक सिखाना चाहता है इरान बार बार कह रहा है कि जर्णल कासिम सुलिमानी की हत्या का बदला अब तक पूरा नहीं हुआ है और अब उसने ड्रोन वाली पावर दिखाकर ये बहुत ही खतरनाक मेसेज अमेरिका तब पहुँचा दिया है इरान ने अपनी ड्रोन पावर दिखाने के लिए एक बड़ा युद्धभ भ्यास किया है इस युद्धाब भ्यास में दोसों से ज्यादा ड्रोन लॉंच किये गए जो उसने खुद बनाए हैं जिन ड्रोन को इस युद्धाब भ्यास में शामिल किया गया उन में चामरूश, यासिर, सादिक, पेलिकन, कमान, यजनदान और मुहाजिट ड्रोन है इन ड्रोन के जरीए एरान ने अमेरिका और इसराइल दोनों को बता दिया है कि छिडोगे तो छोड़ेंगे नहीं, पूरी तरह बरबाद कर देंगे इरान की ड्रोन टेकनॉलिजी बहुत आगे पहुँच चुकी है ये युक्रेन की युद्ध में रूस की मदद कर रही है तो यमन के अलावा सीरिया और अब लिबनान में हिजबुला भी एरान की ड्रोन पावर का इस्तमाल कर रहे हैं लेकिन जब से अमेरिका की वार्शिप के उपर एरान की ड्रोन मंडराता हुआ दिखाया गया है बाइडर और उनके दोस्तों में गज़त की दहशत पहल गई है क्योंकि सब बाइडर से सवाल कर रहे हैं कि इरान का अटैक ड्रोन उनके जंगी जहाज के उपर उड़ता रहा उसके बहुत करीब आ गया और उसे टागट पर भी ले लिया लेकिन अमेरिका की नौसेना को इसकी खबर तक नहीं हुई आखिर ऐसी ड्रोन पावर से अमेरिका कैसे निप्टेगा क्योंकि एरान ने ये ड्रोन जारी करके साबित कर दिया है कि उसके ड्रोन पावर तो अमेरिका को ही निप्टा सकती है किसी भी वार्शिप के लिए ये बहुत ही शर्मिंदगी ही नहीं पेज़ती वाली बात है कि दुश्मन का ज्रोन उसके उपर मंडराए और उसे खबर तक नहोगी अमेरिका का आरलेट पर्ग जाहाज दुनिया की सबसे बेहतर एर डिफेंस और मिजाईल डिफेंस हक्यारों से लेस है अमेरिका के पास ऐसे उनहतर जहाज है ये वार्शिप ऐसे रेडार से लेस है जो सैक्डो किलमेटर दूर से आसमानी टागेट को खत्म कर सकते है इसमें लगा एर डिफेंस सिस्टम भी दुनिया के किसी भी वार्शिप के एर डिफेंस से बेहतर माना जाता है और ज्यादा सटीक माना जाता है इसकी फायर पावर ऐसी है कि ये अकेला वार्शिप पूरी एरान की नेवी को खत्म कर सकता है लेकिन इसी जंगी जहाज के उपर अपना ड्रोन मंडरा कर इरान ने अमेरिका का आत्म विश्वास किसी चीशे की तरहा चकना चूर कर दिया है अब इरान के आसपास तेनात होने वाला अमेरिका का पूरा बेड़ा खत्रा महसूस कर रहा है इरान ने खुद को एक ड्रोन सुपर पावर के रूप में पेश कर दिया है और उसके टागेट पर इस वक्त दो देश पहला है अमेरिका और दूसरा है इस्राइल इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागर तक जितना भी इलाका है यहां इरान का खासा दबदबा रहता है और यहां पर अक्सर आने वाले अमेरिका के समुद्री बेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चैताबनी दे रहा है इरान की ड्रोन एक्सिसाइज में हर दाव परक लिया गया है पहला ड्रोन है अबाबेल 3 जो रनवे से टेक आफ करता है वो पूरे स्ट्रेट और हार्मूस पर नज़र रखता है यह इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन निगहबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरिश टू जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आफ करता है वो नज़दी की पहाड पर दुश्मन के एक अड़े को टागेट करता है तीसरा ड्रोन यह है अबबील टू जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टागेट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहास यह एक नेवल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबबील टू बहुत ही सटीक हमला करता है इस तरहा इरान ने अपने तमाम हथ्यार आजमाने शुरू कर दिये हैं इरान की रणनीती शुरू से ही आक्रमक रही है ऐसे ट्रेलर रिलीज करके एरान बताता रहता है कि पर्ष्टमेशिया में उसको चैलेंज किया गया तो नतीज़ा बहुत बुरा होगा एरान के ड्रोन बहुत खतरनाक हैं यह पूरी दुनिया मान चुकी है युक्रेन में इरान के शाहिद 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है युक्रेन के बिजली घरों पर रूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले की और उनको इतना नुक्सान पहुँचाया कि 50 प्रतीशत युक्रेन अंधिरे में डूप गया और अब यही फायर पावर लेकर इरान खाड़ी देशों में बड़ी पावर बन चुका है सवाल है कि इतनी बड़ी ड्रोन पावर बन कर इरान क्या करना चाहता है इरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस है और इन में कुल 40,000 से ज्यादा अमेरिकी सेनी तैनात है इरान की वार्निंग है कि अमेरिका खाड़ी देशों से अपना बुरिया बिस्तर समेट कर भाग जाए नहीं तो वो उसे भागने पर मजबूर कर देगा इरान अमेरिका को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है और ड्रून ट्वाइरिंग रेंज और साथ में उससे होने वाले धमागी की ताकत दिखाकर इरान ने खाड़ी देशों में अमेरिका के हर मिलिटरी बेस को अपने टागट पर ले लिया है अमारिका और इरान की बीच में तनाव लंबे वक्त से है कई अरसू से है लेकिन यहाँ पर यह समझना बेहत ज़रूरी है कि आखिर इरान सीधे-सीधे तोड़ पर अमारिका को चुनोती क्यों नहीं देता दरसल कुवेट में अमारिका के 10 सैन अड़े हैं यह तमाम गल्फ कंट्रीज में जहाँ जहाँ पर सैन अड़े हैं अमारिका की है वो हम आपको बता रहे हैं सबसे पहले इसमें आता है कुवेट कुवेट में 13,000 सैनिक तैनाथ हैं अमारिका के और यहाँ पर देखिए सैनिकू की आबादी कितनी है 13,000 जो की अमरीकी सैनिक और बहरीन में अमरीका ने 12,000 अड़े बनाये हुए है और यहाँ सैनिकू की जो संख्या है वो 3,700 के करीब है और इसी वज़ा से यहाँ पर कई फोजी अमरीका के तेनाथ है वही साओधी अरब की ओर आगे बढ़ते हैं और अमरीका के 10 मिलिटरी बेस यहाँ पर है साओधी अरब में और यहाँ पर सैनिकू की अगर संख्या की बात की जाए तो यहाँ पर अमरीकी सैनिक 3,000 हैं तो आप देख सकते हैं कुवेत, बेहरीन और साओधी अरब अगे बढ़ते हैं ओमान में अमरीका के 6 अड़े है और यहाँ पर उसके 600 सैनिक तेनाथ हैं वहीं UAE की बात की जाए सईंत अरब अमिरात में अमरीका के 3 अड़े हैं और यहां अमार्की सेना का होना उसके लिए खत्रा बन जाता है। यही वज़ा है कि एरान अब अमेरिका को इस इलाके में परदाश्ट नहीं करना चाहता है। क्योंकि उससे लगता है कि अमेरिका इन ही अड्डों से उस पर नजर रखता है। और यहीं से वो कभी भी इरान के न्यूकिलियर अड्डों पर हमला कर सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि खाड़ी देशों में अमेरिका की जितने भी अड्डे हैं वहां उसके बहुत ही खत्रानाथ हत्या तैनात रहते हैं। यहां अमेरिका का F-16 भी है, F-15 भी है, F-18 भी तैनात है और मौके मौके पर F-22 और F-35 जैसे स्टेल्थ फाइटर भी अमेरिका यहां तैनात करता रहता है। इसमें एरान के लिए सबसे बड़ा खत्रा है कतर का अल-उदैद एर बेस जो पूरे पश्रिमेशिया में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है। यहां अमेरिका के अलावा ब्रिटन की रॉयल एर फोर्स भी तैनात है। दोनों देशों के यहां करीब डिर्सो फाइटर जेट और बाकी विमान और ड्रोन तैनात रहते हैं। यहीं से अमेरिका पूरे पश्रिमेशिया पर नज़र रखता है। इरान ने अब अमेरिका को खुलम खुला वार्निंग देनी शुरु कर दी है। और इस बार अमेरिका एरान की धंकियों को हलके में नहीं ले सकता। अमेरिका के डिस्ट्रॉयर के ऊपर अपना अटैक ड्रोन बंडराकर इरान ने एक तरह से बाइडन को युद्ध का नोटिस दे दिया है।